राम राम। आज मैं आपको बुध ग्रह के बारे में चार ऐसी निशानियां बताऊंगा जिसे जानने के बाद आपको kundli देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना ही किसी को दिखाने की जरूरत पड़ेगी। आप व्यक्ति में वो चार आदतें देख लेना और उसको बता देना तुम्हारा बुध खराब है और उसे किस उपाय की जरूरत है वो भी मैं आपको आज बता के जाऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। आइए समझते हैं, जब kundli में बुध ग्रह खराब होता है तो व्यक्ति में वो कौन सी चार आदतें होती हैं जिसकी वजह से हमें पता लग जाता है कि इसका बुध खराब होता है। कई jyotishi किसी की kundli नहीं देखते, सिर्फ उसकी आदतों की तरफ देखते हैं। अगर उसमें वो आदतें हैं तो समझ जाते हैं कि इसका बुध खराब है। वो ही सीक्रेट आज आपके सामने खुलने जा रहा है। सबसे पहली बात, ये व्यक्ति अपनी तारीफ करने के आदी होते हैं और अपनी तारीफ सुनने के आदी होते हैं और हर बात को घुमाकर ये खुद अपने पर ही ले आते हैं। अपनी तारीफ के अलावा इन्हें और कुछ सुनना पसंद नहीं होता, चाहे ये कुछ भी ना करने वाले। दूसरी आदत, जिनका बुध खराब होता है, आपको क्या देखनी है उस व्यक्ति में, वो बातें बहुत करेगा, बहुत बड़ा चढ़ा के लंबी लंबी फेंकेगा और जब काम करने का वक्त आएगा या तो वो उससे काम होगा नहीं, या वो उस काम से जी चुराएगा, या वो, वो काम करने वाला ही नहीं होगा। तो जांच कर लीजिएगा कि ये इसकी दूसरी निशानी के अनुसार भी इसका बुध खराब है। अब तीसरी निशानी क्या है? ऐसे व्यक्ति तरक्की की चाह तो रखेंगे लेकिन कुएं के मेंढक बन के रहेंगे, जिंदगी में रिस्क नहीं लेंगे। जो काम ये करते आ रहे हैं उसे कई सालों तक करते रहेंगे और सपने देखेंगे कि मैं करोड़पति बन जाऊं, अरबोपति बन जाऊं, धनवान बन जाऊं, लेकिन जब करने की बात आएगी तो कुछ भी करने की हिम्मत ये जुटा नहीं पाएंगे। जिंदगी में कैलकुलेट क्या करना किसी चीज को, रिस्क लेने से घबराएंगे, बस अपने दायरे से बाहर निकलने की इनकी हिम्मत नहीं होगी, रिस्क नहीं लेते ये लोग। आखिरी निशानी क्या है जिनका बुध खराब हो, ये खुद को ही समझदार समझते हैं, दूसरे की बात को कभी महत्व नहीं देंगे। अगर इनको कोई समझाने बैठ जाए या कोई ज्ञान दे तो उसको उसकी बातों में ही बातें चुराकर चेप देंगे, बता देंगे और खुद को ही समझदार बताने की कोशिश करेंगे और ऐसा प्रकट करेंगे कि इनको सारी दुनिया का ज्ञान है, हर चीज की समझ है और खुद को समझदार बताने की कोशिश करते हैं, लेकिन हर चीज में कई बार ये मार खा जाते हैं। अब हम बुध ग्रह को ठीक करने के लिए क्या कर सकते हैं? ये जो बातें मैंने आपको बताई है ये आपको सामाजिक लोगों को समझने में भी सहूलियत देगी। ऐसे व्यक्ति अगर आपके इर्द गिर्द हैं तो उनसे बचे।
कई बार ये ऐसे लोग आपके परिवार में भी मिल जाएंगे, लेकिन आप उनको छोड़ा तो नहीं जा सकता। तो उनके लिए क्या उपाय कर सकते हैं मैं आपको बताता हूं। देखिए, ऐसे व्यक्ति को माता दुर्गा के आगे मंगलवार के दिन ज्योति प्रज्वलित करने के लिए जरूर भेजना चाहिए, यानी कि माता दुर्गा जी की प्रतिमा के आगे दीपक जलाएं। अगर घर के पास माता दुर्गा का मंदिर नहीं है तो माता दुर्गा का ध्यान करते हुए किसी भी देवता के आगे दीपक जलाएं। ऐसे व्यक्तियों को छोटी कन्याएं जिनकी उम्र 9 साल से कम हो, उनके पांव हाथ लगाकर आशीर्वाद लेते रहना चाहिए। ऐसे व्यक्तियों को क्या करना चाहिए कि छोटी-छोटी बच्चियां जो होती हैं उनको सात्विक चीजें खाने के लिए भेंट करनी चाहिए, जैसे फल फ्रूट हैं या कैश भी दे सकते हैं। इसके अलावा फटकरी से ऐसे व्यक्ति अगर अपने दांत साफ करते हैं, जैसे कि आपने ब्रश कर लिया, जो भी आप करते हैं, टूथपेस्ट कर लिया, उसके बाद थोड़ा सा फटकरी का मंजन बना लें। ये मंजन किसी वैद्य से राय लेके बना सकते हैं, या फिर आपको यूट्यूब से कोई आइडिया मिल जाएगा, किसी वैद्य ने जो कि समझ रखता हो आयुर्वेद की, उसने दिया हो, वो आप फटकरी का मंजन लेके अपने दांत साफ करिए, है ना। रोज ऐसा करने से आपको लाभ मिलता है। इसके अलावा हरी मूंग की साबुत दाल आप पक्षियों को बुधवार के दिन डालें पानी में भिगोकर, तो भी ये बुध धीरे धीरे सही होने लग पड़ते हैं। और सबसे बड़ा उपाय पता क्या है? जितना हो सके कम बोले, जहां पर जरूरत हो वहां बोले, हमेशा सीखने की इच्छा रखें। जब आप परिपक्व हो जाएं, अच्छी समझ वाले हो जाएं, फिर लोगों को ज्ञान दे सकते हैं, बांट सकते हैं। उससे पहले अपने बुध को अच्छा करें। ये सब साधारण बातें थी जिनका ध्यान रखकर आप अपने बुध ग्रह को बिना किसी जांच पड़ताल के जांच सकते हैं और आपके इर्द गिर्द जो लोग घूम रहे हैं उनकी भी जांच कर सकते हैं। और ऐसे व्यक्ति के जाल में अगर आप फंसे हुए हैं तो वहां से निकल जाइए, वो आपको डुबाएगा ही डुबाएगा। इस वीडियो में बताई गई जानकारी का लाभ आपको मिले, इसी शुभ इच्छा के साथ जय माता दी।